Hello friends, welcome back. और अगर आपने आपका Portfolio को Nifty 50 से कंपेयर करना चाहा होगा तो आपको फ्रस्ट्रेशन ही मिला रहेगा कि Nifty 50 तो लाइफ टाइम हाई कर रही है, बट मेरा Portfolio अभी भी 10%, 15% या 20% भी नीचे है। तो ये क्या मजाक हो रहा है, मार्केट ऊपर जा रहा है, मेरा स्टॉक नीचे है, क्यों ऐसे हो रहा है? तो इसी का सॉल्यूशन हम ढूँढने आए हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्या है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को हिट करें। जो नहीं जानते, मेरा नाम Tushar Ghone है और हर शाम मैं आता हूँ Nifty BankNifty का एनालिसिस, और यहाँ पे हम कुछ और टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं जो कि इंटरेस्टिंग होने वाला है। At the same time Telegram channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हर दिन जब हम इंट्राडे एनालिसिस करते हैं तो आपको Nifty BankNifty में आ, जो ट्रेड करने में मदद करता है वो टोटली नेक्स्ट लेवल का है। With this let us quickly start with our analysis कि क्यों Nifty 50 या मार्केट, इंडियन मार्केट ऊपर जा रहा है, दिख रहा है मुझे, और एट द सेम टाइम मेरे स्टॉक्स क्यों नहीं बढ़ रहे हैं। तो ये सभी के लिए हम दो स्टेप में इसको कन्वर्ट, डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम देखेंगे Nifty 50 में कौन से स्टॉक्स हैं और उन कौन से ज़्यादा बढ़ रहा है, कौन से कम बढ़ रहा है, तो ये चीज़ हम करेंगे। और सेकंड और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों ही स्टॉक्स, तीनों ही कैटेगरी के स्टॉक्स एक ही डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं, ये भी हम देखेंगे। ये देखते ही हमें जवाब मिल जाएगा कि क्या सही है हमारे Portfolio को Nifty 50 Index के साथ कंपेयर करना। Let us quickly start. Okay, अब यहाँ पे सबसे पहले मैं ये करूँगा कि आपको Nifty 50 का मैप दिखाऊँगा। ये हो गया स्टॉक का हीट मैप। अब यहाँ पे ये ट्रेडिंग व्यू में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने क्या किया है, तो यहाँ पे मैंने जो परफॉर्मेंस है वो सिक्स मंथ्स के लिए चेक किया है, ओके, और इसका परसेंटेज रिटर्न देखा है। आपने देखा रहेगा मोस्ट ऑफ द पोर्टफोलियोज में आईटी का वेटेज, यानी कि इन्फोसिस, विप्रो, एचसीएल टेक का वेटेज, टीसीएस भर भर के रहता है, राइट। और आप हैरान हो जाओगे कि आईटी सेक्टर ने पिछले छः महीने कुछ भी ज़्यादा परफॉर्म नहीं किया है। हालाँकि अब आईटी ऊपर आने वाली है, तो इसका मतलब क्या है कि यही पे आपका भी Portfolio में अगर आईटी का वेटेज चालीस टक्का रहेगा, पचास टक्का रहेगा, तो परफॉर्म नहीं करेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। Second, majority of the people have Reliance in their portfolio, okay, जो कि अभी भी पिछले छः महीने में भले ये बड़े-बड़े कंपनीज है, बट आप देखोगे इंडेक्स को ये कंपनी नहीं चला रहे हैं।
यस, ये कंपनी जो हमेशा हर एक Portfolio की शान है, ये नहीं चला रहा है। इंडेक्स को चला कौन रहा है? तो आप थोड़ा सा यहाँ पे देखोगे तो आप देखोगे H D F C bank, दूसरा फंटास्टिक चौक जो हमेशा इंडेक्स को चलाता है, ये भी नहीं चला रहा है। ओके, 14% ही बढ़ा है। बट यहाँ पे आप देखो P U S B banks, right, public sector limited banks, आपने देखा रहेगा फंटास्टिक परफॉर्म किया है। और एक इसका एग्जाम्पल है S B I thirty twenty eight percent के आसपास लगभग रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ज़्यादा है। ओके, ये एक चीज़ हो गई। अब यहाँ पे दूसरा चीज़ आप थोड़ा सा आँख घुमाओगे ये इसमें अदानी इंटरप्राइज ने अकेले ही 75% रिटर्न दे दिया, तो this is again a shocking thing. ये सब छोटी-छोटी चीज़ है जो अच्छा खासा इंडेक्स में बदलाव ला रही है। ओके, और हम क्या देख पा रहे हैं यहाँ पे आप देखेंगे कि, आ, कोटक भी बहुत सारे लोग होल्ड करते हैं, बजाज फाइनेंस बहुत सारे होल्ड करते हैं। Nevertheless these are fantastic stocks, but इन्होंने कुछ भी पिछले छः महीने में रिटर्न्स नहीं दिया है। तो अगर आप प्राइवेट बैंक्स में होल्ड कर रहे हो और आपके Portfolio में आईसीआईसीआई बैंक नहीं है तो डेफिनेटली आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी। बट उसके कंपैरिजन में अगर आप देखोगे Axis and IndusInd bank has worked fantastic. Okay, एक ने तीस टक्का दिया, दूसरे ने चौबीस टक्का दिया। तो यहाँ पे एट अ होल, यानी कि फाइनेंस में मैं क्या कंक्लूड कर सकता हूँ कि फाइनेंस में मैं कंक्लूड कर सकता हूँ कि आप देखोगे प्राइवेट से पब्लिक लिमिटेड बैंक्स जो है उन्होंने अच्छा दिया। जो हमेशा की फेवरेट रह चुकी है H D F C bank इतना परफॉर्म नहीं कर रही है, but at the same time private banks में सिलेक्टेड बैंक्स ने अच्छा खासा रिटर्न्स दिया है। ओके, तो मैं कहूँगा private banks, selected banks, P U S B banks, most of the banks ने आपको अच्छा खासा रिटर्न दिया रहता अगर आपके Portfolio में पब्लिक लिमिटेड बैंक्स ज़्यादा होती थी। जो हमेशा के बड़ा जिसका पोर्शन है आईटी नहीं ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है, एनर्जी एंड मटेरियल्स, अ, मिनरल्स नहीं कंट्रीब्यूट कर रहा है। बट ये क्या है, non energy materials, okay, UltraTech cement, JSW steel, Grasim, this whole lot has worked fantastic. और आप देखोगे बहुत कम लोगों के पास ये सभी स्टॉक्स होते हैं, क्योंकि साइक्लिकल मेटल होने के कारण आ, या जो सीमेंट के स्टॉक्स है थोड़े बहुत साइक्लिकल होने के कारण इतना ज़्यादा लोग नहीं पसंद करते हैं जितना कि लोग आईटी को पसंद करते हैं। अब एफएमसीजी ये हिंदुस्तान यूनिलीवर है, ये जस्ट अभी दो तीन हफ्ते से बढ़ रहा है आप देखोगे तो, बट जो अच्छा खासा आईटीसी ने अगर आप देखोगे तो एक अच्छा खासा मूव दिया, but ITC still people don't prefer क्योंकि पिछले तीन या चार साल से सिर्फ खाली था, बैठा था। FM non consumer non durables जो है वो भी जो हॉट फेवरेट है अब जाके मूव हो रहा है, यानी कि एक दो हफ्ते से ही ब्रेकआउट हुआ है। तो जिनके जिनके Portfolio में F M G C G stocks है ये अब जाके आगे आने वाले हैं। ओके, आ, यहाँ पे वापस आप देखोगे ऑटो में सिर्फ और सिर्फ सिलेक्टेड है, टाटा मोटर्स अभी भी नीचे है, आ, बजाज ऑटो नीचे है, महिंद्रा एंड महिंद्रा, मारुति, आ, ये फिर भी चल रहे हैं, बट इन्होंने इतना ज़्यादा, यस इन्होंने सेक्टर को मूव किया है बट इतना ज़्यादा नहीं किया है। ओके, सो ओवरऑल आप देखोगे, और ये थोड़ा बहुत यहाँ पे मैं कहूँगा सन फार्मा का भी यहाँ पे कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि सन फार्मा पिछले कुछ दिनों से बहुत बुलिश होते जा रहा है। तो सन फार्मा यस आई जो फार्मास्यूटिकल्स हेल्थ एंड टेक्नोलॉजी के अंदर आता है, उसमें थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन सन फार्मा का भी है, जिसके वजह से इंडेक्स बढ़ रहा है। तो ये एक चीज़ हो गई, आपको पता चला रहेगा कि जो हमेशा के जो स्टॉक्स रहते हैं वो नहीं बढ़े हैं, और आ, जो मेजॉरिटी है वो पॉकेट्स में है, यानी कि ओवरऑल अगर आप देखोगे यूनिफॉर्मली 15-20 परसेंट पूरा का पूरा मार्केट ग्रो हुआ है क्या? नहीं हुआ है, पॉकेट पॉकेट में ग्रो हुआ है, यानी कि कुछ बहुत ज़्यादा ग्रो हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ग्रो हो गए हैं, और कुछ अभी भी हार्डली कुछ रिटर्न्स दे पाए हैं। तो इसके कारण कोई कोई लोग जिनका अगर ये स्टॉक्स के साथ अलाइन हुआ स्पेसिफिकली तो ही रिटर्न्स मिलेगा। अगर किसी ने अभी भी आईटी में इन्वेस्ट किया है तो उतना ज़्यादा आपको नहीं दिखाई देगा। और अगर आप इन जनरल इन्वेस्टर्स कहो, यानी कि मेरे जैसे इन्वेस्टर्स जो ग्रोथ में बिलीव करते हैं, we have 30 to 40 percent of our portfolio is IT, तो हमें थोड़ा सा निराशा तो सहन करना पड़ेगा। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि मैं आपको एक आ, ये दिखाऊंगा कि ये सब लार्ज कैप कंपनीज है, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे ये कौन सा मार्केट कैप है, तो small cap, large cap, mid cap. यहाँ पे आप देखोगे सभी लार्ज कैप स्टॉक्स अच्छे मूव हो रहे हैं, नियर द 52 वीक्स आए हैं। स्मॉल कैप और मिड कैप अभी भी तैर रहे हैं। ओके, यहाँ पे भी देखोगे पिछले 30 दिन का एवरेज मार्केट कैप चेंज देखोगे, लार्ज कैप 6.38 से बड़ा है, तो वही आप देखोगे आ, नीचे के तरफ स्मॉल कैप 1.6 और मिड मीन्स स्मॉल कैप जो है 4.24 और आ, यहाँ पे एग्जैक्टली ये नहीं दिखाई दे रहा है। बट मैं ये क्या कहना चाहता हूँ तो लार्ज कैप में मूव ज़्यादा आया है। एक बार हम इंडेक्स भी देख लेते हैं। यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम इंडेक्स भी देखेंगे। ओके, आ, ये सब मैं हटा दूंगा। ओके, अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, Nifty 50 डालूंगा। Okay, Nifty small cap, small cap 250 डालूंगा। ओके, Nifty 50, उसके बाद में ओके, और इसके बाद में Nifty mid cap 150। Okay okay, अब ये जो है वीकली का है, मैं डेली में रखूँगा। ओके, यहाँ पे आप देखो, अगर थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हो रहा है तो ध्यान में रखो, ये जो पार्ट है, ओके, ये रहा आपका स्मॉल कैप, नीचे जा रहा है जा रहा है, दिसंबर से अक्टूबर का एनालिसिस कर रहा हूँ। और ये है Nifty 50 जो बहुत ऊपर जा रहा है, 6% से ऊपर, 0.6, ज़्यादा कुछ हुआ ही नहीं है, 3%। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट रीज़न है कि आप में फ्रस्ट्रेशन क्यों आएगा, क्योंकि 95% के लोगों में स्मॉल कैप और मिड कैप भी रहेंगे, राइट, जो अभी तक इतने अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे। तो इसका मतलब क्या है, आप रात को ठीक से सोना, ज़्यादा टेंशन मत लेना, मार्केट है चलते रहेगा, बट आपको समझना है कि Nifty 50 और आपके Portfolio में बहुत सारा डिफरेंस है। आपका Portfolio पूरा का पूरा Nifty 50 का रेप्लिका या सीधा पूरा का पूरा लार्ज कैप नहीं है। स्मॉल कैप मिड कैप अब तक इतने ज़्यादा मूव नहीं हुए हैं, सिर्फ लार्ज कैप हुए हैं, उसमें भी सिलेक्टेड स्टॉक्स मूव हुए हैं। IT और रिलायंस ने बिल्कुल मूव नहीं दिया है, तो इसके लिए इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इवेंचुअली यस, आपके जो स्टॉक्स हैं अगर फंडामेंटली और टेक्निकली आपने सही समय पे ख़रीदे हैं तो अच्छा खासा मूव देने वाले हैं। Thanks a lot, और मैं मिलूंगा आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग सेशंस के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल बटन को हिट करना, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना।